नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। गलवान में भारत और चीनी सैनिकों में हुए संघर्ष की परतें अब उधड़ने लगी है, एक एक कर कहानियां सामने आने लगी है। फिल्म दामिनी में सनी देओल का अब आपको वो डायलॉग याद होगा जब वो बोलते हैं कि यह ढाई किलो का हाथ किसी पे पड़ता है तो वो आदमी उठता नहीं है, उठ जाता है। कुछ ऐसा ही हुआ था गलवान में पंद्रह तारीख की शाम को। इधर अंधेरा छा रहा था और उधर चीनी सैनिक साजिश के तहत हमले कर रहे थे। कहा यह जा रहा है कि सिर्फ चार घंटा नहीं, सात से आठ घंटा ये संघर्ष चला था। जहाँ पे ये संघर्ष हुआ वहाँ पे रास्ता सकरा था और निकलने की जगह नहीं थी। चीनियों ने जब गश्ती दल गया वहाँ पे तो घात लगा करके हमला कर दिया भारतीय सैनिकों पे। ये सुरेंद्र सिंह है, अलवर जिले के नौगांवा कस्बे के सुरेंद्र सिंह इस घटना में गंभीर रूप से घायल हो गए थे। अब सुरेंद्र सिंह की हालत खतरे से बाहर है, अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। 40 वर्षीय सुरेंद्र सिंह को 12 टांके लगे हैं। 19 साल से वो सेना में कार्यरत हैं। सुरेंद्र सिंह दो साल से लद्दाख में पोस्टेड है। उन्होंने परिजनों को फ़ोन पे बताया है कि किस तरीके से वो संघर्ष हुआ था। यहाँ तक कि पानी में भी संघर्ष हुआ। पाँच फीट पानी में सैनिक खड़े थे और संघर्ष कर रहे थे। भारतीय सैनिकों की संख्या बहुत कम थी और चीनी सैनिकों की संख्या ज़्यादा थी। बताया है कि लगभग वो एक हज़ार थे और हम ढाई सौ थे और ये संघर्ष हुआ, लेकिन भारतीय सैनिक हिम्मत से लड़ते रहे। एक सैनिक पाँच पाँच से भिड़ा रहा, वो तब तक नहीं गिरा जब तक कि पीछे से किसी चीनी सैनिक ने सिर पे वार नहीं किया। इनके सुरेंद्र सिंह के साथ भी यही हुआ था, पीछे से सिर पे वार किया गया था जिसमें कि उनको बारह टाँके लगे हैं। अब वो होश में आ गए हैं और परिजनों से कहा है कि चिंता की बात नहीं, फिर वो जाएंगे सीमा पर लड़ने के लिए। दूसरे जाबाज सैनिक मनदीप सिंह है। पंद्रह दिन पहले ये अपने घर आए थे पट-, पंजाब के पटियाला में छुट्टी बिताने के लिए, यानी कि पंद्रह दिन पहले ही घर से सीमा पे गए थे और इसी बीच संघर्ष हो गया। मनदीप के भाई निर्मल सिंह बीते तीस अप्रैल को उसी पोस्ट से रिटायर हुए हैं जहां पे मनदीप सिंह शहीद हुए हैं। यानी कि सुरेंद्र सिंह तो भाग्यशाली थे जो बच गए, कईयों को मारा फिर भी बच गए, और लेकिन मनदीप सिंह कईयों को मार करके शहीद हो गए। यानी कि जो कहा जाता है, जो कवि प्रदीप ने गाया है कि दस दस को एक ने मारा, फिर गिर के होश गंवा के, जब अंत समय आया तो कह गए अब हम मरते हैं, खुश रहना मेरे देश के प्यारो, अब हम तो सफ़र करते हैं। मनदीप सिंह ने वही काम किया। निर्मल उनके भाई भावुक होकर बताते हैं कि भाई की दिलेरी की दास्तान जब उनके साथियों ने सुनाई, यानी कि जो मनदीप सिंह के साथ थे, मनदीप लीडर थे, वो आगे आगे चल रहे थे, तभी चीनी सैनिकों ने अचानक वार कर दिया, लेकिन मनदीप बुरी तरीके से घायल होकर भी लड़ते रहे, लड़ते रहे। उन्होंने बताया कि मनदीप किसी के रोके नहीं रुक रहा था, ऐसे लग रहा था जैसे वो आंधी और आंधी और तूफान के मानिंद चीनी सैनिकों पे टूट करके लड़ता रहा, लड़ता रहा, जब तक कि वो शहीद नहीं हो गया। तो अभी तो शुरुआत हुई है कि किस तरीके से भारतीय सैनिक लड़े, आ, उसकी कहानी बाहर आने की, क्योंकि एक सवाल बेशक कोई भारतीय कहे या ना कहे, उसके जेहन में उभर रहा है कि आखिरकार भारतीय सैनिकों की कैजुअल्टी या शहादत ज़्यादा क्यों हुई। इसलिए ज़्यादा शहादत ज़्यादा हुई क्योंकि वहाँ पे भारतीय सैनिकों की संख्या कम थी, एक बात, परिस्थितियाँ विपरीत थी, पहाड़ी और पानी था, दूसरी बात, और तीसरी बात कि चीनी सैनिकों ने घात लगा करके हमला किया था। वो डंडे में कील लगाए हुए थे, तार बांधे हुए थे और घातक छुरीनुमा हथियार लिए हुए थे और भारतीय सैनिक इसके लिए तैयार नहीं थे। लेकिन जब वो तैयार हुए तो उनके सामने चीनी सैनिक बौने साबित हुए। उनको भी काफ़ी नुकसान हुआ है, बेशक चीन अपने मृतकों की संख्या बताए या न बताए। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।